फाइरिंग करते ही 260 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये बुलेट extremely high temperatures पर बंदूग से बाहर निकली अगर मैं बुलेट प्रूफ जैकेट की आउटर कवरिंग को हटा दूँ तो इसके अंदर हैंगे चार लेयर्स सबसे पहली है ceramic layer फिर aramid fiber layer फिर vertex layer और लास्ट में ये polyethylene layer सबसे पहले बुलेट इस ceramic layer की ceramic disc से टकराएगी जिससे बुलेट की speed कम हो जाएगी प्लस बुलेट का ये streamline shape कुछ इस तरह से deform हो जाएगा deform होने के बाद बुलेट इस aramid fiber layer से टकराएगी ये steel से भी ज़्यादा मजबूत एक tightly weaved fiber है बुलेट के contact में आने से ये इस तरीके से पीछे की और stretch हो जाएगा और इस बुलेट की kinetic energy को absorb करके पूरे surface पर distribute कर देगा इसको चीरते हुए बुलेट vertex layer से टकराएगी vertex layer और कुछ नहीं बस इस aramid fiber layer का ही upgraded version है जो की और ज़्यादा tightly weaved रहता है आगे भडते हुए ये high temperature bullet जब इस tight chemical bonds वाली polyethylene layer के contact में आएगी तो इस polyethylene का contacted part पिखल जाएगा और इस bullet को ऐसे जकर लेगा 3D animation की मदद से topics को समझना कितना आसान है न तो इंतजार किस बात का है जल्दी से subscribe button को दबाओ